नमस्ते दोस्तों, शुगर को लेके मेरे विचार शायद आप सब लोग जानते हैं और अगर नहीं जानते हैं तो मेरे शुगर पे बनाए हुए पहले वीडियोस ज़रूर देखिएगा। पर आज एक न्यूज़पेपर आर्टिकल मैंने सुबह पढ़ा और वो न्यूज़पेपर आर्टिकल पढ़ के मुझे बहुत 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 दुख हुआ। तो ये वीडियो सिर्फ मैं इसीलिए बना रहा हूँ कि इस जनता को पता चले कि ये जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, मल्टीनेशनल कॉरपोरेट्स हैं, ये कैसे एक्सप्लॉइट कर रही हैं हम लोगों को। आज एक आर्टिकल था न्यूज़पेपर का कि Nestle, Nestle जो कि बड़ी सी एमएनसी कंपनी है, in fact it is one of the most respected companies, जो कि मैगी जैसे प्रोडक्ट भी बनाती है, cerelac प्रोडक्ट्स बनाती है, nan pro बनाती है और बहुत सारे और अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स बनाती है। आ, ऐसा कोई भी इंसान नहीं होगा भारत में जिसने इनका कोई प्रोडक्ट टेस्ट नहीं किया और पसंद न किया हो। बट जब ये कंपनियां प्रोडक्ट बनाती हैं, मुझे ये बात पता नहीं थी, ये मेरे नज़र में पहली बार आया और इसीलिए आपकी नज़र में मैं ला रहा हूँ कि इनका वही प्रोडक्ट जो कि भारत में शुगर डाल के बेचा जा रहा है बच्चों के लिए, इन्फेंट्स के लिए, वही अमेरिका में और यूरोप में बगैर शुगर के मिलता है। क्या आप इस बात को यकीन कर पाएंगे? यही आज का आर्टिकल है और ये देख के मुझे बहुत धक्का लगा। I am one of the parent जिसने कि मेरे बेटे को शुगर किसी भी तरीके से तीन साल की उम्र तक नहीं दिया। तीन साल तक बेचारे को मैंने किसी भी तरीके से शुगर नहीं दिया था और मैं सोचता था कि I am doing a great job. और फिर भी जब बच्चे को हम ट्रैवल पे ले जाते थे, बाहर ले जाते थे और वहाँ खुद अपना घर का बनाया हुआ खाना खिलाना पॉसिबल नहीं होता था, तो मैं Nestle के प्रोडक्ट्स पर ही डिपेंड करता था। इनफैक्ट मेरे बेटे को nan pro नाम का जो बहुत ही प्रीमियम प्रोडक्ट है कि cerelac उनकी एक चीप रेंज है, cerelac के ऊपर एक दो और प्रोडक्ट्स हैं और जो सबसे अच्छे वाले प्रोडक्ट्स वो बेचते हैं वो nan pro के नाम से आता है बच्चों के लिए, इन्फेंट के लिए। उसमें भी मैंने फिर से चेक किया अभी तो सौ ग्राम में से उन्नीस ग्राम शक्कर है, शक्कर जो एक्स्ट्रा डाली हुई है, और टोटल कार्बोहाइड्रेट सिंपल कार्ब्स वो पैंतीस छत्तीस ग्राम के आसपास है। तो अब तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे साथ चीटिंग हुई है कि यही अगर मेरा बेटा मैं यूएस में या यूरोप में पैदा करके वहाँ पाल रहा होता तो मेरे बेटे को शुगर नहीं मिलता एब्सोल्युटली हर तरीके से। इन लोगों के कारण से मेरे बच्चे को ज़बरदस्ती शुगर मिली जो मैं चाहता भी नहीं था। सो दिस इज समथिंग जो हर पेरेंट को बुरा लगता है कि आप अपने बच्चे को जिस तरीके से पालना चाहें उसके बाद ये कंपनियां अगर इस तरीके से एक्सप्लॉइट कर रही हैं। क्या आपको पता है कि यही कंपनियां जब यूएस यूरोप में बनाती हैं ज़ीरो शुगर के साथ में, जब इंडिया में ये प्रोडक्ट लाती हैं तो पंद्रह से सत्रह ग्राम शुगर डली हुई है सौ ग्राम में। मतलब वो प्रोडक्ट सस्ता करने के लिए बेसिकली उन्होंने बाजार से शक्कर डाल दी उसमें प्रोडक्ट में। और यही प्रोडक्ट जब दूसरी और कंट्रियाज हैं, इंडोनेशिया, फिलीपींस, नाइजीरिया, उसमें इससे भी कहीं ज़्यादा शुगर है।
सो दिस इज़ रिडिकुलस कि 100 ग्राम प्रोडक्ट में आपने अगर 20, 25, 30 ग्राम शुगर डाली है और उसके ज़रिए आप सस्ता करके बेच रहे हो, तो आपकी जैसी कंपनी की क्वालिटी का क्या भरोसा करें फिर? यही बच्चा अगर ट्रैवल कर रहा है यूरोप में तो बिना शुगर का मिल रहा है। और ये एक सवाल मेरा हमारे पेरेंट्स से है कि आप लोग देखिए, बच्चों को तो शुगर मांगी नहीं बच्चे ने, आप अपनी तरफ से बच्चे को खिला रहे हो, आपको क्या लगता है जब आप टेस्ट करते हो उसको और शक्कर आपको उसमें पसंद नहीं आई तो आप बच्चे को ज़बरदस्ती शक्कर देना चाहते हैं क्या? कंपनियां क्यों शुगर डालने पर मजबूर हैं? कंपनियां इसीलिए ही शुगर डाल रही हैं क्योंकि जब पेरेंट्स अगर खाते हैं और उनको मीठा नहीं लगा तो वो बच्चे को नहीं देते हैं, ये सोच के कि बच्चे को भी पसंद नहीं आएगा। देखिए, आप एडिक्ट हो, अगर आप स्मोकिंग करते हो तो क्या अपने बच्चे को स्मोकिंग सिगरेट देते हो क्या? या अगर आप शराब पीते हो तो क्या आप छोटे बच्चे को शराब देते हो? नहीं ना। वैसे ही शुगर बच्चों के लिए जहर है, इसमें कोई शक नहीं है, पूरी दुनिया को पता है और अब तो इन कंपनियों को भी पता है, इसलिए यूरोप और यूएसए में वो नहीं डालते हैं और गरीब देशों में भर भर के डालते हैं। सो, इन बातों से सचेत रहिए और ये कंपनियों के दोगलेपन से मैं बहुत ही विरोध करता हूँ। इस विरोध को मैं चाहूँगा कि आप अपने ग्रुप्स में, व्हाट्सएप ग्रुप्स में, सोसाइटी के ग्रुप्स में ये वीडियो ज़रूर डालें कि ऐसी कंपनियों का प्रोहिबिशन अगर हम मास स्केल पे नहीं करेंगे तो ये शुगर और कम नहीं करेंगे। इस चीज़ का जब रिएक्शन लिया गया था Nestle से, तो Nestle ने कहा है कि पिछले पाँच साल में शुगर हमने तीस परसेंट तक कम कर दी। मतलब आगे भी वो करते रहेंगे और अगर शायद हम लोग प्रेशराइज करेंगे तो जल्दी करेंगे। See, the products are good, we are not saying their products are bad, but at the same time ये जो पार्शियल पॉलिसी है कि आप गरीब देशों में खूब शक्कर डाल रहे हो और रईस देशों में नहीं डाल रहे हो, it's very bad and it should be stop for India. Thank you.